नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। पुनः आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Divya computer पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम सीखेंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सामाजिक विज्ञान विश्वविद्यालय में जो स्नातक एवं स्नातकोत्तर जैसे बीए, बीएससी, बीकॉम एवं एमए, एमएससी, एमकॉम जो शैक्षणिक सत्र 21-22 के जो ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरा रहे हैं वो हम कैसे ऑनलाइन करेंगे। दोस्तों, यह जो है एडमिशन फॉर्म से पहले जो प्री एग्ज़ाम होती है उसके लिए आवेदन फॉर्म फिल हो रहा है, इसी के आधार पर आपका प्रवेश फॉर्म भी फिल होगा। तो हम इसके फॉर्म कैसे ऑनलाइन करेंगे उसके बारे में हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE करें एवं बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलते रहें। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सामाजिक विज्ञान विश्वविद्यालय के फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले हमें ये वाले पोर्टल पर आना है, जिसकी लिंक हम हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, जहां से आप डायरेक्ट ये वाले पोर्टल पर आ जाओगे। उसके बाद में दोस्तों, जैसे ये पोर्टल पर आएंगे तो यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, उसके बाद में विश्वविद्यालय के समस्त पाठ्यक्रमों में प्रवेश विज्ञापन और फीस डिटेल, ये तीन ऑप्शन दिखेंगे। तो आप इनके जो पाठ्यक्रमों की जानकारी आप यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक कर कर ले सकते हैं और कौन से विषय की कितनी फीस है वो भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो हम रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना बताएंगे, तो उसके लिए हमें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के सामने क्लिक here लिखा है, इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे नई टैब खुलेगी और कुछ इस प्रकार से इंटरफेस शो होगा। इसमें दोस्तों यूज़र नेम और पासवर्ड मांगा जा रहा है। यदि आप पहली बार आवेदन फिल कर रहे हो तो आपको न्यू फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो एक स्टूडेंट ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलेगा, जिसमें आपको आवेदक का नाम डालना है, लास्ट नेम डालना है, मिडिल नेम है तो मिडिल नेम डाले, मोबाइल नंबर डाले और ईमेल आईडी डाले और सबमिट पर क्लिक करें। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपने जो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दी है उस मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर एक यूज़र नेम और पासवर्ड आपको प्राप्त होगा, जो कि मैसेज के द्वारा आपको मिलेगा। तो दोस्तों, हम इसका यूज़र नेम और पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक हमें एक मैसेज आएगा, registration successfully submitted, your user ID and password has been sent, your registered mobile number and email ID. इसको ओके पर क्लिक करना है और उसके बाद में गो फॉर लॉगिन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों, आपके जो मोबाइल पर यूज़र नेम और पासवर्ड आया है वो आपको यहाँ पर डालना है और इसको लॉगिन पर क्लिक करना है, जो हम कर लेते हैं। दोस्तों, कभी-कभी यूज़र नेम और पासवर्ड नहीं आता है तो यहाँ पर forget user ID and password पर क्लिक कर कर अपना मोबाइल नंबर और जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी वो डालकर अपना पासवर्ड और यूज़र आईडी आप मेल पर और मैसेज के थ्रू प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम यूज़र नेम और पासवर्ड डालकर लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें एप्लीकेशन आईडी दिखेगी, कुछ महत्वपूर्ण इंस्ट्रक्शन दिखेंगे, ये भी आप पढ़ ले। उसके बाद में एप्लीकेशन फीस डिटेल, जिसमें UG course, diploma, UG and PG certificate registration amount जो है सौ रुपये आल कैटेगरी के लिए और पीजी कोर्स रजिस्ट्रेशन अमाउंट जो है दो सौ रुपये आल कैटेगरी के लिए। कुछ इस प्रकार से इंटरफेस शो होगा। उसके बाद में हमें personal information, address detail, academic detail, upload document, payment detail और रिव्यू फॉर्म, इन स्टेप में अपने को फॉर्म फिल करना है। तो सबसे पहले हमें आवेदित पाठ्यक्रम का चयन करना है कि हम किसके लिए आवेदन कर रहे हैं। जिस भी कोर्स के लिए आप आवेदन कर रहे हो उस कोर्स को आप यहाँ पर सर्च करें। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपका जो स्कूल है वो ऑटोमेटिक फिल होकर आएगा। जैसे ही आप जो भी कोर्स आप यहाँ पर फिल करोगे उस हिसाब से आपका जो है कॉलेज यहाँ पर हमें शो होगा। उसी तरह जैसे हमने जो कोर्स जहाँ से करना है उसको सिलेक्ट करेंगे, जो स्कूल शो होगी वहाँ पर हमें एडमिशन लेना रहेगा। उसके बाद में जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन में दोस्तों student name, mobile number, email ID ये ऑटो फिल होकर आएगी। हमें male, female, father's name, mother's name, date of birth और मैरिड अनमेरिड कैटेगरी, धर्म और विकलांगता है तो विकलांगता की जानकारी, अन्यथा इसको नो पर, ये सारी जानकारी हमें फिल करनी रहेगी जो हम कर लेते हैं। इस प्रकार से जानकारी फिल करनी है और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो हमारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन सेव हो जाएगी। उसके बाद में एड्रेस, जो भी आपका एड्रेस है वो एड्रेस आपको डालना है। इस प्रकार से एड्रेस फिल करना है। उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद में ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद में दोस्तों आपको टेंथ की जानकारी, ट्वेल्थ की जानकारी, ग्रेजुएशन कर रही है तो ग्रेजुएशन की जानकारी, यदि आप पीजी पाठ्यक्रम के लिए आवेदन कर रहे हो तो ग्रेजुएशन की जानकारी डालें, अन्यथा टेंथ ट्वेल्थ की ही जानकारी आपको फिल करनी है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है, जो हम कर लेते हैं। उसके बाद में दोस्तों अपलोड डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पर हमें फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करनी। फ़ोटो जो है सौ के बी और सिग्नेचर जो है पच्चीस के बी तक होनी चाहिए। इस प्रकार से दोस्तों फोटो और सिग्नेचर यहाँ पर चूज़ करना है और अपलोड पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो हमारी जो फोटो और सिग्नेचर है हमें यहाँ पर शो होगी। उस प्रकार से हमें कैटेगरी सर्टिफिकेट, मूल निवासी प्रमाण पत्र, यदि आपने ईयरली कर रखी है तो आप यहाँ पर first year, second year, third year की मार्कशीट भी अपलोड कर सकते हैं। अन्यथा यहाँ पर टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन पर क्लिक करें और यहाँ पर मार्कशीट आपको चूज़ करना है और उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
इस प्रकार से आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ समय लेगा और यहाँ पर हमें ऑनलाइन फीस पेबल अमाउंट यहाँ पर हमें दिखेगी। तो उससे पहले आपको फिर से अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना है। जो आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किए वो यहाँ पर चेक करना है। यदि यहाँ पर आपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किए वो पूरी तरह से सही है तो आपको फिर से सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद में दोस्तों आपको फिर से सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट हो जाएगा और पेमेंट इंफॉर्मेशन सक्सेसफुली सबमिटेड दिखेगा। इसको ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद में जो प्रवेश के लिए जो आवेदन फॉर्म है वो कुछ इस प्रकार से हमें यहाँ पर शो होगा। जो हमने जानकारी भरी वो हमें दिखेगी, जिस कोर्स के लिए आवेदन किया वो कोर्स दिखेगा। और उसके बाद में स्क्रॉल करके नीचे आना है और मेक पेमेंट पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद में सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको credit card, debit card, net banking, Paytm, Google Pay, UPI, EMI, wallets, जिससे भी आपको पेमेंट करना है आप इसका पेमेंट कर ले। और पेमेंट करने के बाद में जो रिसिप्ट जनरेट होगी वो रिसिप्ट आपको आवेदक को देनी रहेगी, जिससे कि जब इसकी जो एंट्रेंस एग्ज़ाम यानी कि इसकी जो प्रवेश एग्ज़ाम होगी उस समय यह एप्लीकेशन रसीद की आवश्यकता रहेगी और यह एप्लीकेशन रसीद से ही वो प्रवेश परीक्षा में भाग ले सकता है। यदि इस प्रवेश परीक्षा में पास हो जाता है तो आपको जो कॉलेज और जो सब्जेक्ट लिया है उसमें आपको एडमिशन रहेगा और आप वहां से अपनी डिग्री कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताना एवं किसी भी प्रकार की दिक्कत हो तो हमें कमेंट्स करना, हम आपकी सहायता करने की पूरी कोशिश करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे।